Very very good evening to all of you. Question number 5 करना है, चलिए क्वेश्चन नंबर 3, 4 एंड 5, ठीक है। चलिए पहले आप यहाँ पर करेंगे ट्राई इस क्वेश्चन को, जरा एक ट्राई दीजिए अपना, पहले आप करें क्वेश्चन। हाँ जी, तो एनडीपी एट एफसी का आपका अपना एक फॉर्मेट दिया हुआ था मैंने, वो फॉर्मेट क्या था एनडीपी एट एफसी का? फर्स्ट पॉइंट था कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। अगर कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय आपको डायरेक्ट गिवन है तो बहुत अच्छी बात। अब ठीक है जी, चेक कर लेता हूं मैं। हेलो, हाँ अब ठीक है। हाँ जी, तो आपको national income में बाय इनकम मेथड में सबसे पहले आपको एनडीपी एट एफसी कैलकुलेट करना होता है, और एनडीपी एट एफसी में सबसे पहले जो आपका अपना एक फॉर्मेट है उस फॉर्मेट को अप्लाई कर करके आप एनडीपी एट एफसी निकालेंगे। और इसमें आपके पास में फर्स्ट क्या होता है, फर्स्ट आपका होता है compensation of employ. Compensation of employ में अगर आप देखेंगे यहां पर कि आपके पास में अगर डायरेक्ट गिवन है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप उसको बनाएंगे कैसे, wages and salary in cash, wages and salary in kind और employer contribution to social security scheme. Clear है? तो यहां पर अगर आप देखेंगे wages and salary in cash, ये आपके पास में क्या एम्प्लॉयर आपके पास में कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय डायरेक्ट है, कंपनसेशन ऑफ ये, अ, वर्कर इन काइंड है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय नहीं है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय बिल्कुल भी आपके पास में नहीं है। आप बनाएँगे तो wages and salary in cash, तो salary and wages in cash आपके पास में फर्स्ट पॉइंट आएगा, और फर्स्ट पॉइंट कितना है आपका उन्नीस सौ संतानवे करोड़, तो उन्नीस सौ संतानवे प्लस अब wages and salary in kind, तो आपके पास में यहाँ पर है compensation of worker in kind, ये क्या आपका 95, तो आपके पास में पॉइंट नंबर 6 है प्लस 95, और इसके बाद आपके पास में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास में employer contribution, undistributed profit, income of the self employed corporate, आपके पास में personal consumption expenditure, government expenditure, interest, आपके पास में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन इसमें नहीं है, तो बस आप यही दो पॉइंटों से आप क्या बना देंगे, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय बना देंगे। सेकंड पॉइंट क्या होता है, ऑपरेटिंग सरप्लस। ऑपरेटिंग सरप्लस में सबसे पहले क्या लेते हैं, income from property, rent, royalty and interest. तो आइए आपके पास में यहाँ पर रेंट आ गया, और रेंट क्या है आपके पास में 132 प्लस 132, और रेंट किस पोजीशन पर आया, थर्ड पोजीशन पे आया आपका। और इसके बाद आप देखेंगे बीच में कुछ, चलिए आगे बढ़े, तो थर्ड पॉइंट पे आपके पास में क्या आ गया, रेंट आ गया। और उसके बाद आपके पास में यहाँ पर रेंट के बाद इंटरेस्ट, आपका इंटरेस्ट कहाँ पे गिवन है, ये रहा इंटरेस्ट पॉइंट नंबर 9 है और 92, पॉइंट नंबर 9 है और प्लस क्या है 92 है। क्लियर है। अब आपके पास में यहाँ पर किस चीज की रिक्वायरमेंट है, income from entrepreneur like property, uh, profit. Profit अगर आपको डायरेक्ट दिया हुआ है तो अच्छी बात है, अगर आपको नहीं दिया हुआ है तो प्रॉफिट कैसे बनाएँगे आप यार। सर सोशल सिक्योरिटी स्कीम आपके पास में है, अ, salary transfer, payment, rent, indirect tax, compensation of worker in kind, net, आपके inter government expenditure, consumption expenditure, corporate tax, income, dividend, export, additional social security contribution by employer. हाँ बिल्कुल है जी, तभी आप कह रहे थे 54 अभी आएगा इसमें। चलिए मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ इस पॉइंट को, कोई बात नहीं, ऐड ही तो होना है। क्लियर है। तो आपके पास में सेवन्थ पॉइंट, सेवनटीन्थ पॉइंट है, एट पॉइंट है, हाँ एटीन पॉइंट है, और ये क्या आपके पास में 54 है। अब हमें क्या बनाना है यहाँ पर, हमें यहाँ पर बनाना है प्रॉफिट। तो प्रॉफिट डायरेक्ट आपको गिवन है क्या? प्रॉफिट डायरेक्ट आपको गिवन आपके पास में नहीं है। जब प्रॉफिट डायरेक्ट गिवन नहीं है तो आप कैसे बनाएँगे, डिविडेंड से बनाएँगे। डिविडेंड क्या आपके पास में 201, तो आपके पास में फिफ्टींथ पे है 201, ठीक है जी। और डिविडेंड के बाद में आपका अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट ये आपके पास में किस पर है, ये आपके पास में 14 पर है।
और 14 पर क्या है आपके पास में? 26 और आपके पास में कॉर्पोरेट टैक्स, प्रॉफिट टैक्स भी बोलते हैं इसको हम, 10। किस पर है ये? ये आपका 12 पर है। कितना है आपका? 10 है। क्लियर है जी? तो यहाँ पर आपके पास है पॉइंट नंबर 2 कंप्लीट हो गया। अब आपके पास में क्या आता है? आपके पास में आता है mix income, point number third. तो मिक्स इनकम क्या आपको दिया हुआ है? तो यहाँ पर मिक्स इनकम आपके पास में, यहाँ देखेंगे अगर आप, तो आपके पास में सब्सिडी, रेंट, सैलरी और interest, government, personal, corporate tax, income of the self employed, ये रहा income of the self employed को क्या बोलते हैं हम? मिक्स इनकम बोलते हैं। 264 दिया हुआ है आपका 13 पर, तो 13 पर आपको दिया हुआ है 264। ठीक है जी, क्लियर है? हाँ जी, अब आप देखेंगे इसको आप ऐड करें, ऐड करेंगे कोई बात नहीं, इसको हम ऐड कर लेते हैं। उन्नीस सौ संतानवे पिचानवे जीरो जीरो एक सौ बत्तीस जीरो एक सौ बत्तीस और आप आपके ninety two zero zero ninety two और आपका fifty four zero zero fifty four और आपका दो सौ एक ज़ीरो टू ज़ीरो वन और आपका twenty six zero zero two six और आपके पास में दस ज़ीरो ज़ीरो वन टेन दो सौ चौंसठ, दो सौ चौंसठ। आगे हम सॉल्व करते हैं इसको। सात पाँच बारह, बारह दो चौदह, चौदह और दो सोलह, सोलह और चार बीस, बीस और इक्कीस, इक्कीस और छः सत्ताईस, सत्ताईस और चार आपके पास में इकतीस का एक और आपके पास में तीन, तीन और नौ बारह, बारह और नौ इक्कीस, इक्कीस और तीन चौबीस, चौबीस और आपका नौ तैंतीस, तैंतीस और आपके पास में पाँच अड़तीस, अड़तीस और आपका दो चालीस और एक इकतालीस, इकतालीस छः सैंतालीस और आपके पास में आ गया चार, तेरह चौदह और सोलह और ये आपके पास में अट्ठारह, आपके पास में आ गया एक, एक दो, तो क्या आया हमारे पास में 2871। अब आपको इसमें बस एक काम करना है, क्या काम करना है आपको, फाइंड क्या करना है आपको, N N P at F C find करना है और है क्या आपके पास में N D P at F C है। बस एक काम करना है, इसमें एन एफ आई ए आप इसमें ऐड करोगे। क्लियर है? तो आपके पास में रिजल्ट क्या आएगा, दो सौ अट्ठाईस सौ इकहत्तर प्लस एन एफ आई ए। तो net factor income from abroad अगर दिया हुआ तो अच्छी बात है, नहीं तो आप इसको बना सकते हैं। Net increase in factor, net आ गया ना, increase in factor income from rest of the world कितना हमारे पास है, 52 है। क्लियर है, प्लस 52, तो दो और एक कितना हो गया मेरे पास में, दो और एक मेरे पास में हो गया तीन, और सात और पाँच बारह और आठ और एक नौ और दो, तो उनतीस सौ तेईस करोड़ इसका आंसर है। क्लियर है जी? हाँ जी, क्लियर है? हाँ जी, तो ये आपके पास पे क्या आ गया, national income. अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो एक और क्वेश्चन है आपके सामने, जरा इस क्वेश्चन को करें थोड़ा सा। हाँ, यहाँ पर हमें ना इस पर कुछ नया, आपको थोड़ा सा कुछ नया है, वो क्या है आपका, आपको इस पर national income नहीं पूछ रहा है, आपसे इस पर पूछ रहा है जीएनपी निकाल दो आप, एट एफसी निकाल दो, जीएनपी एट एफसी। तो आपको इसमें भी बाय इनकम मेथड, तो आपको इसमें भी आपको सबसे पहले एनडीपी एट एफसी निकालना ही पड़ेगा। तो चलिए आप इसको करें, जरा करिए। हाँ जी देखें, चलिए देखते हैं जरा। देखिए सबसे पहले वही काम करेंगे हम इनकम मेथड में, हम एनडीपी एट एफसी का ही फॉर्मेट हमारे पास पे, हम पहले यही निकालेंगे। Compensation of employ direct given आपका फर्स्ट पॉइंट कितना हो गया आपका, थाउजेंड हो गया। क्लियर है जी। उसके बाद आपके पास में भैया कमाल की बात तो ये भी होगी कि आपको ऑपरेटिंग सरप्लस भी डायरेक्ट दिया हुआ है आपको। तो चलिए पॉइंट नंबर टू आपके पास पे क्या आ गया, पाँच सौ। जब ऑपरेटिंग सरप्लस दे दिया तो इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी और या फिर इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योर लेने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इसकी कोई नीड नहीं है जब कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय दे दिया तो, ये इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद third point mix income self employed, ये भी दे दिया आपको, सब कुछ इस पर डायरेक्ट ही डायरेक्ट दिया हुआ है, कुछ करना नहीं है। और ये आपको कितना है, प्लस सिक्स हंड्रेड है। क्लियर है। तो तीनों पॉइंट मिलकर के आपके पास में क्या बन जाता है, आपके पास में बन जाता है NDP at F C equals to आप पंद्रह सौ छः आपके पास में इक्कीस सौ आपका बन जाता है। आइए मुझे फाइंड क्या करना है उस चीज़ को लिख लेते हैं। मुझे फाइंड क्या करना है, मुझे फाइंड करना है G N P at F C, ठीक है ना। और मेरे पास में जो मेरे, मेरे हाथ में है वो है N D P at F C. आइए अब जरा इसको चेंज कैसे करेंगे, देखिएगा फर्स्ट लेटर चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, बिल्कुल है। फर्स्ट लेटर कभी भी चेंज करते हैं तो किससे चेंज करते हैं, आपको बताया मैंने कि कभी भी फर्स्ट लेटर चेंज करोगे तो डेप्रिसिएशन से आप, आप इसको चेंज करोगे। तो इसमें आप लेफ्ट के अकॉर्डिंग चलोगे, क्या इसमें डेप्रिसिएशन होता है, ग्रॉस में होता है, तो इसमें भी चाहिए फिर gross plus dep. Second letter change करने की रिक्वायरमेंट है, हाँ रिक्वायरमेंट है क्योंकि डिफरेंट है ना, तो है। और सेकंड लेटर चेंज हमेशा एनएफआईए से होता है, ठीक है। तो एनएफआईए नेशनल में होता है ना, तो यहाँ पर भी आप क्या करोगे, एनएफआईए दोगे। आप याद नहीं कर सकते हो, आपको समझ में आना चाहिए। बाकी थर्ड तो उसके चेंज नहीं होता, फोर्थ आपका फैक्टर को उससे कोई नीड नहीं है। तो आइए हम निकालते हैं क्या, G N P at F C equals to N D P at F C कितना है मेरे पास पे इक्कीस सौ और plus depreciation, consumption of fix capital भी बोलते हैं हम डेप्रिसिएशन को, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। स्थायी पूंजी का उपभोग, क्लियर है। तो प्लस कितना हो गया हमारे पास में चालीस, और एनएफआईए नेट।
देखिएगा तो क्या आपका आंसर है 2160, आपने डेप्रिसिएशन को ऐड नहीं किया था, ठीक है जी। तो चीज़ों को बड़े ध्यान से करें आप। साउंड मैं मैनेज कर रहा हूँ क्योंकि मैं अब ज़्यादा दूर तक यहाँ तक नहीं आ पाऊँगा क्योंकि चीज़ें से वायर से कनेक्ट है, तो मैं आपको यहीं से बताने की कोशिश करूँगा। कुछ नए क्वेश्चन देखिएगा, जीडीपी एट एमपी, हाँ ये कुछ एक नया है जो आपको निकालना है, जरा आप इसको निकालो, जल्दी कैलकुलेट करो इसको बच्चे। यार आज सारी की हाँ जी, एक अच्छा पॉइंट आपने कैच किया, वो पॉइंट आपका ये है कि net factor income from abroad नहीं है, टू एब्रोड है। तो टू एब्रोड मतलब विदेशों को पैसा जा रहा है। जब विदेशों को पैसा जा रहा होता है तो क्या करते हैं हम, माइनस ट्वेंटी करते हैं। तो हमारे पास में क्या आएगा, 2120 ही आएगा, 40 है, और क्या आएगा मेरे पास में 2120। ये पॉइंट मैंने आपको अच्छे से बताया था कि टू एब्रोड में जो पॉजिटिव होता है इट मीन्स वो नेगेटिव है, और जो नेगेटिव होता है क्लियर है जी। बाकी हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू। तो यहाँ पर आपके पास में ये वैसे ही आपने एनडीपी एट एफसी निकाल लिया और आपके पास में क्या है, जीडीपी एट एमपी पूछ रहा है और एनडीपी एट एफसी आपको गिवन है। तो फर्स्ट लेटर चेंज करने की रिक्वायरमेंट है और फर्स्ट लेटर आपका डेप्रिसिएशन से चेंज होता है और फर्स्ट लेटर डेप्रिसिएशन इसमें देखिए डेप होता है तो प्लस डेप कर दिया एंड आपके पास में फोर्थ लेटर चेंज करने की रिक्वायरमेंट है तो फोर्थ लेटर ऑलवेज एनआईटी से चेंज होता है। तो यहाँ पर एनआईटी होता तो मैंने ऐड कर दिया। अब एनआईटी आपके पास में था नहीं, डेप्रिसिएशन था वो लिख लिया, एनआईटी था नहीं तो एनआईटी नहीं है तो कैसे डेवलप करेंगे, एनआईटी कैसे डेवलप करेंगे, आपका net indirect tax, indirect tax minus subsidy से बनता है आपका एनआईटी। तो इनडायरेक्ट टैक्स आपके पास में ऑलरेडी है कि इनडायरेक्ट टैक्स आपको यहाँ पर गिवन था ना, इनडायरेक्ट टैक्स कितना है आपके पास है 90 और सब्सिडी कितना है 10, तो मैंने माइनस कर दिया तो एनआईटी आ गया और ऐड कर दिया तो 730 करोड़ आ गया। क्लियर है जी, कोई डाउट पे बात समझ में आया नहीं है? आज तो सब कुछ हो गया, आज की क्लास में लैग हो गया, बहुत सारी समस्याएं होगी, बट कोई बात नहीं, मैंने इसको सबको अब लगा दिया चार्ज पे। सुबह से आज थोड़ा देर में गैप था, इस वजह से चार्ज पे नहीं था ये। ठीक है जी, क्लियर है, डन। अब होमवर्क में ही दे दिया, अब अगली क्लास में हम एक्सपेंडिचर मेथड पढ़ेंगे। अब आप होमवर्क में करते रहिएगा, 12 सवाल आपको ये आपके होमवर्क में डाल दूंगा। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच। अभी मैं लगवा देता हूँ होमवर्क में।